सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल के बटन को दबाईए और आने वाले इंटिस्टिंग न्यूज के मज़े पाईए भारतिय सेना की और से नौशेरा सेक्टर में पाकिस्तानी सेना पर की गई कारवाई के बाद पाकिस्तान में भी एक वीडियो जारी किया था जिसमें उनने दावा किया है कि उन्होंने भारत के बनकर तबाह किये है अब भारतिय सेना ने पाकिस्तान की इस वीडियो की पोल खोली है सेना ने पाकिस्तान के वीडियो को फरजी बताया है आर्मी सूत्रों की माने तो भारतिय आर्मी ने अपने यहां मजबूर बनकर बना रखे हैं, ना की पत्थरों को जोड़ा है सेना ने इन तथियों से पाकिस्तान के वीडियो की पोल खोल दी भारतिय सेना ने मजबूर बनकर बना रखे हैं ना कि पत्थरों की धाल जब की वीडियो में पत्थरों की धाल देख रही है वीडियो में फाइरिंड नहीं देखी जा सकती है बस धमा के ही देखे जा सकते हैं लग रहा है कि वीडियो को खुद बनाया गया है 13 माई के बाद से भारतिय सीमा में कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा है पाकिस्तान की ओर से 13 माई को जारी की गई प्रेस रिलीज में किसी भी नुकसान की सूचना नहीं वी गई थी पाकिस्तान की ओर से जारी की गई वीडियो कई बार एडिट की गई है भारतिय सेना के वीडियो जारी करने के बाद पाकिस्तान आर्मी के प्रवक्ता ने एक वीडियो जारी किया था जिसमें भारतिय पोस्ट को उड़ाने का दावा किया जा रहा था पाक आर्मी के मेजर जनरल इसेव कफूर ने वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा कि भारत ने मिलदोश नागलिकों को निशाना बनाया, जिसका जवाब देते हुए पाकिस्तानी सेना ने भारतिय पोस्टों को तबाह किया. डेली ट्रेंडिंग न्यूस की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग न्यूस के लिए.